नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो रोजगार की तलाश में है, विशेष तौर पर Chhattisgarh ke andar ही। तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि हजारों में पद निकला हुआ है GDS gramin dak sevak के अंतर्गत branch post master, assistant branch post master और dak sevak, ये तीन प्रकार के पद होते हैं। तो आप आगे देखेंगे कि इसके बारे में और क्या जानकारी है। gramin dak sevak का ये अंतर्गत का पद है। तो यहाँ पूरा डिटेल दिया हुआ है, बहुत सारे पेज हैं, टोटल 86 पेज हैं। तो मुख्य पॉइंट इसमें यह है कि इसमें तीन प्रकार के कैटेगरी हैं, एक ब्रांच post master और एक assistant branch post master और एक होता है dak sevak. पहले ये अलग नाम से जाने जाते थे, M C, M D, B P M, अब उसको नाम को बदला गया है, बाकी काम वही है। इसके साथ ही साथ वेतन में भी बढ़ोतरी की गई है पहले के मुकाबले में। आप देखेंगे कि आपको 10,000 से 12,000 और 12,000 से 14,500 तक का यहाँ salary मिल सकता है, और डिपेंड करता है सर्विस कहाँ पे आपका लगा और कितने आवर्स का आपका ड्यूटी है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे BPM के लिए आप देखेंगे तो 12,000 से लेके 14,500 और abpm मतलब असिस्टेंट BPM और dak sevak के लिए 10,000 से लेके 12,000 तक का salary है। और साथ ही साथ इली-, एलिजिबिलिटी मतलब अर्हता, न्यूनतम योग्यता क्या होना चाहिए इस पद के लिए, तो बहुत ही आ, 10वीं होना चाहिए, बस 10th पास होना चाहिए, बस यही इसके लिए न्यूनतम अर्हता है। 10वीं पास जो भी अभ्यर्थी है वो इसमें अप्लाई कर सकता है, और अप्लाई कैसे करना है वो भी आगे आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पे एक चीज़ एक आप ध्यान रखिए कि आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस, आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस की तिथि में आयु जो है 18 और 40 के बीच होना चाहिए। साथ ही साथ जो छूट लागू होता है वो भी लागू होगा, जो छूट मिलता है वो भी लागू होगा, वो आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है। S T, S C, O B C और जो भी कैटेगरी में छूट मिलता है वो सब लागू होगा, क्योंकि ये government job है। और आगे आप देखेंगे कि इसमें बहुत सारे नियम है, सब इसमें दिया हुआ है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में बता दिया गया है कि 10वीं पास होना चाहिए, जिसमें 10वीं में आपका मैथ्स और इंग्लिश कंपलसरी होना चाहिए। साथ ही साथ जिस स्टेट में हैं आप वहाँ का जो स्थानीय भाषा है या स्थानीय बोली है उसका ज्ञान होना चाहिए आपको। Chhattisgarh में है तो हिंदी आपको आना चाहिए, ये ज़रूरी है। इसके साथ ही साथ आपको साइकिल चलाना आना चाहिए और कंप्यूटर का भी सर्टिफिकेट लगेगा, जो कोई बड़ी बात नहीं है। 60 दिन का जो आपका सर्टिफिकेट है, बेसिक कंप्यूटर का बेसिक सर्टिफिकेट, मतलब कंप्यूटर ऑपरेट करने का बेसिक सर्टिफिकेट जो आप कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं। 60 दिन का जो कोर्स होता है वो भी मान्य है, इसमें जिस तरह से दिया गया है। तो आपको बेसिक नॉलेज होना ही चाहिए कंप्यूटर का, उसका सर्टिफिकेट भी आपको देना पड़ेगा। अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो भी चिंता की बात नहीं है, 60 दिन का ही मांगा गया है तो 60 दिन का आप बनवा सकते हैं कोर्स करने के बाद। ये देख सकते हैं बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग, तो इसमें 60 दिन वाला मतलब 60 डेज वाला ड्यूरेशन, 60 दिन वाला कोई कोर्स होता है बेसिक कंप्यूटर कोर्स, वो आप कर सकते हैं और वो मान्य होगा। इसके साथ साथ इसमें बहुत सारे नियम बताए हैं और आवेदन किस तरह से करना है, तो आवेदन करने के लिए ऑनलाइन सुविधा दी गई है। साथ ही साथ आप साइबर कैफ़े या इंटरनेट कैफ़े, कंप्यूटर सेंटर में जाकर इसे फिलअप करा सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ बताया गया है, तारीख। तारीख जो है 8 मार्च 2021 से लेकर के 7 अप्रैल 2021 तक कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे दिया हुआ है, देख सकते हैं डेट 8 मार्च 2021 और 7/4/2021। विज्ञापन की तिथि 8 मार्च 2021 है और इसी तिथि में आपको आपकी जन्म की जो अवधि है वो काउंट करना है कि आप कितने वर्ष के हो रहे हैं 8 मार्च 2021 में। और 7 अप्रैल 2021 तक आवेदन ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं वेबसाइट भी दिया हुआ है जहाँ से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कई लोग इसको छिपा देते हैं, तो ये वेबसाइट है, यहाँ जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फीस भी ज़्यादा नहीं होता, 100 कुछ रुपए लगते हैं। और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अपलोड करना होगा, पहले से ही अपलोड करना होता है। 10वीं का मार्कशीट, कंप्यूटर का मार्कशीट और कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह जो भी ज़रूरत है वो सब यहाँ पे अपलोड करना होगा। अगर पीएच है मतलब दिव्यांग में है तो उसका सर्टिफिकेट ये सब अपलोड करना होता है। आपका फ़ोटो, सिग्नेचर, थंब इम्प्रेशन जो भी रिक्वायरमेंट है वो अपलोड करना होगा और उसके साथ ही ऑनलाइन एप्लीकेशन हो पाएगा। सिलेक्शन सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है वो भी इसमें बताया गया है कि सिलेक्शन मेरिट बेस पे होगा, कोई परीक्षा नहीं होगी। आपका 10वीं का जो मार्कशीट में जो आपका नंबर है, प्रतिशत है, उसके आधार पे यहाँ पे आपको नियुक्ति मिलेगी, आपका चयन होगा। Selection will be made as per the automatic generated merit list as per the rules based on the candidate online submitted application. 10वीं का जो अंक है उसके दशमलव के 4 अंक तक का लिया जाएगा और उसके आधार पे merit list automatic computer generated होगा। तो 10वीं के नंबर के आधार पे आपका सिलेक्शन होगा। तो इसको आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और लाल कलर का SUBSCRIBE बटन दिखता है उसे दबाइए। साथ ही BELL आइकन को दबा के रखिए ताकि अन्य वीडियो की जानकारी आपको मिल सके बिल्कुल फ्री में। धन्यवाद।